Number eight है the teacher said, अध्यापक ने कहा, पे अटेंशन, ध्यान दें, टू your lesson, अपने पाठ को, एंड do not talk, और बात ना करें। तो मैंने इसमें इस स्पीच के दो पार्ट कर दिए हैं। पहला पे अटेंशन तक, इसे मैंने एडवाइज में चेंज किया है, the teacher advised, bracket में आपकी हेल्प के लिए the students लिख दिया है, क्योंकि अध्यापक स्टूडेंट्स को ही एडवाइज करेगा, ऑर्डर देगा। कहेगा टू पे अटेंशन, ध्यान देने की सलाह दी, टू their lesson, अपने पाठ के लिए कि वो जो पढ़ रहे हैं, एंड फिर ऑर्डर का यूज करा और आदेश दिया not to talk, बात ना करें। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट नरेशन है। नेक्स्ट देखेंगे, honour your father and mother, अपने माता पिता का आदर करें, एंड do और करें, what they से, जो वो कहते हैं। ही कह रहा है अपने डिसिपल से, एक गुरु कह रहा है अपने शिष्यों से। इसे भी नए तरीके से चेंज किया है। तो ही टॉट his disciples, गुरु हमेशा शिष्यों को सिखाता है, ज्ञान देता है। तो he taught his disciples to honour their father and mother, गुरु यानी कि उसने सिखाया अपने शिष्यों को अपने माता पिता का आदर करें, एंड do और करें वही what they said, जैसा वे कहते हैं। है ना इंटरेस्टिंग। नंबर टेन देखेंगे, the magistrate said to the accused, magistrate ने दोषी से कहा, do tell me, मुझे बताओ, the truth, सच्चाई, और I will send you to jail, अथवा मैं तुम्हें जेल भेज दूंगा। तो सबसे पहले क्या करना चाहिए, जो चेंज करना है उन्हें अंडरलाइन, जैसे सेड टू को चेंज करना है, हमें मी को चेंज करना है, आई और यू यानी कि रिपोर्टिंग क्लॉज की जो रिपोर्टिंग वर्ब है उसे चेंज करना है, और प्रोनाउंस चेंज करते हैं, और बेसिक चेंज होता है कॉमा इन्वर्टेड कॉमा इसका। आइए शुरू करेंगे। तो the magistrate said to का ऑर्डर्ड the accused, फिर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह हमने टू लगाया, do tell me को हमने चेंज किया मजिस्ट्रेट से, जो हो गया हिम, the truth, और फिर आई को चेंज किया फिर मजिस्ट्रेट से, he will का हो गया वुड, सेंड you को चेंज किया एक्यूज यानी कि आरोपी से, जो हो गया हिम, कहां भेज देंगे, टू जेल। ठीक है, तो मजिस्ट्रेट ने आरोपी को आदेश किया सच बताने के लिए, वरना वह उसे जेल भेज देगा। नेक्स्ट है the general said to his men, general ने अपने लोगों से कहा, अपने सिपाहियों से कहा, मार्च फॉरवर्ड, आगे बढ़ो, and face the foe bravely, और फो मीन्स दुश्मनों का बहादुरी से सामना कीजिए। तो फिर the general ordered his men, उसने अपने आदमियों को आदेश दिया टू मार्च फॉरवर्ड, आगे बढ़ने का, and face the foe bravely, और दुश्मनों का बहादुरी से मुकाबला करने का। सबसे आसान है ये। नेक्स्ट है the teacher said to the boys never tell a lie, Teacher ने बच्चों से कहा कभी झूठ मत बोलो। तो एडवाइस भी लगा सकते हैं और मुझे लगता है यहाँ पे टॉट का यूज भी हमें सीखना चाहिए। The teacher taught the boys never to tell a lie. अध्यापक ने बच्चों को सलाह भी दी और शिक्षा भी दी, कभी झूठ नहीं बोलना है। अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Sanjeev Goswami. आगे बढ़ते हैं। थर्टीन है, Ram said to the teacher. Ram ने अध्यापक से कहा एक्सक्यूज मी, मुझे माफ कीजिए sir, I will not do so again, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा। ध्यान देंगे, राम सेड टू को हमने चेंज किया रिक्वेस्टेड में the teacher, और चूंकि इसमें सर आया है तो ध्यान देंगे यहाँ रिस्पेक्टिवली या रिस्पेक्टफुली का यूज करेंगे, सम्मान के साथ। टू एक्सक्यूज माफ करें, मी मीन्स मुझको यानी कि राम को, हिम एंड सेड, उसने ये भी कहा, बाद में ये जो दूसरा पार्ट है ये है असर्टिव सेंटेंस का, क्या कहा, that he would not do so again, कि वह दोबारा ऐसा नहीं करेगा। तो कई बार स्पीच में दो तरह के सेंटेंसेस होते हैं, एक इंपेरेटिव होता है, दूसरा कई बार असर्टिव भी हो सकता है और इंटरोगेटिव भी हो सकता है। अगला देखेंगे, he said, उसने कहा, Hari submit your notebook, Hari कृपया नोटबुक जमा करो। तो ही ऑर्डर दे रहा है, हरी को बाहर ले आएंगे, हरी को टू सबमिट जमा करने के लिए योर को चेंज करेंगे, हरी से his notebook, अपनी नोटबुक। लास्ट है इस एक्सरसाइज का फ्रेंड्स, मोहन सेड, मोहन ने कहा do your duty, अपना कर्तव्य पूरा करिए, and do not stay here, यहां मत रुकिए। तो दो स्पीच के दो पार्ट हैं, पहला है मैंने उसे एडवाइज में चेंज किया है, मोहन एडवाइज ब्रैकेट में हम हिम मान लेंगे, रख देंगे, उससे कहा टू do his duty, अपना कर्तव्य पूरा कीजिए, और बाद में ऑर्डर दिया, एंड ऑर्डर्ड, और ऑर्डर दिया not to stay there, वहां ना रुके। आप चाहें तो यहां भी ब्रैकेट में हिम दोबारा लिख सकते हैं क्लैरिफिकेशन के लिए। सो फ्रेंड्स, आपको ये सोल्यूशन कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो जरूर ही कर लीजिएगा। आपसे बहुत बहुत रिक्वेस्ट है, और आप चाहें तो सुपर thanks भी कह सकते हैं। Bye, take care, see you again.